तो hi guys, welcome to new view channel. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं realme x7 Pro के कैमरा फीचर्स के बारे में। तो इसके जो कैमरा है वो एक हाईलाइटिंग फीचर है और इसमें आपको काफ़ी अच्छा जो है फीचर्स मिलते हैं कैमरा में। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो में मैं आगे बताऊंगा आपको realme x7 Pro के कैमरा में आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। और realme x7 Pro से रिलेटेड आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारे वीडियो की तरफ। तो गाइस, सबसे पहले जो है मैं आपको बता दूं, यहाँ पर realme x7 Pro में आपको देखने को मिलता है सिक्सटी फोर एम पी का प्राइमरी सेंसर, एट एम पी का अल्ट्रा वाइड सेंसर, टू एम पी का मैक्रो और टू एम पी का मोनोक्रोम। तो क्वाड रियर कैमरा देखने को मिलता है। साथ ही साथ फ्रंट में आपको थर्टी टू एम पी का फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है, जो कि आपको इन डिस्प्ले यहाँ पे देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ अब बात करते हैं इसके फीचर्स की, तो कैमरा में चलते हैं। सबसे पहले हम धीरे-धीरे स्टार्ट करेंगे, यहाँ से जो है फ़ोटो से स्टार्ट करते हैं। फ़ोटो के अंदर आप अगर देखते हैं तो आपको ऊपर देखने को मिलता है फ्लैश का ऑप्शन। तो फ्लैश जो है रियर में आपको मिल ही जाता है, साथ ही साथ आपको फ्रंट में भी मिलता है कि नहीं वो हम चेक करेंगे। यहाँ पर आपको फिल लाइट का भी ऑप्शन मिलता है। मान लीजिए आप जो है फिल लाइट को क्लिक कर देते हैं तो ये जो है लाइट को फिल कर देता है। साथ ही साथ ऑटो का ऑप्शन मिलता है, ऑन का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ से कर सकते हो। एच डी आर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, यहाँ पे एच डी आर से भी आप फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हो। और यहाँ पे आपको ए आई का भी ऑप्शन मिलता है, जिससे कि ये कलर्स वगैरह को और ज़्यादा बूस्ट कर देता है और फ़ोटो को और ज़्यादा एनहांस कर देता है। फ़िल्टर्स में चलते हैं तो फ़िल्टर्स में आपको कुछ ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं जब आप फ़ोटोज़ क्लिक करेंगे। चलते हैं इसके सेटिंग्स में। फ़ोटोज़ के जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है अल्ट्रा वाइड का, यहाँ पे आप अल्ट्रा वाइड से फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मैक्रो का भी ऑप्शन मिलता है और टू एक्स का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो ये मैंने फाइव एक्स कर दिया है, साथ ही साथ यहाँ पे टू एक्स का ऑप्शन है और ये जो है वन एक्स है और ये जो है अल्ट्रा वाइड है। अब जो है नॉर्मल फ़ोटो में हम अगर सेटिंग्स में जाते हैं, यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि आप फ्रेम चेंज कर सकते हो। फ्रेम यहाँ पे फुल का भी ऑप्शन मिलता है, सिक्सटीन रेशो नाइन का भी ऑप्शन मिलता है। मैंने सिक्सटीन रेशो नाइन में कर दिया है। यहाँ पर आपको टाइमर मिल जाता है थ्री सेकेंड, टेन सेकेंड और नॉर्मल। साथ ही साथ सेटिंग्स में चलते हैं तो सेटिंग्स में आपको वॉल्यूम बटन से भी आप शटर को क्लिक कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे वॉल्यूम से आप अप डाउन मतलब कि जूम इन जूम आउट भी कर सकते हो। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट ये जो है शटर पे आता है तो आप शटर पे रख सकते हैं। शटर साउंड भी आपको मिल जाता है, आप चाहे तो फोटोज़ क्लिक करते वक्त शटर साउंड को यूज़ कर सकते हैं। नीचे आपको मिलता है लोकेशन का ऑप्शन, आप चाहे तो लोकेशन को अनेबल कर सकते हैं। जब भी आप फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करेंगे तो आपका लोकेशन यहाँ पे ये जो है ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ पे आप जो है मैं एक बार डार्क मोड को अनेबल कर देता हूँ, जिससे कि आप लोगों को थोड़ा बहुत क्लियर दिखेगा। यहाँ पे कैमरा यूआई भी डार्क हो जाता है।
साथ ही साथ यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है फ्लिप सेल्फी का, जो कि फ्रंट कैमरा के लिए है, तब ये जो है अनेबल हो जाता है। टच टू टेक फ़ोटो है यहाँ पे, जो जब आप सिलेक्ट करते हैं जूम करने के लिए या फोकस करने के लिए, तो जैसे ही आप टैप करेंगे स्क्रीन पे तो ये ऑटोमेटिक फ़ोटोज़ क्लिक कर लेगा, जो कि यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। Use gesture to take photo, आप जो है गेस्चर के थ्रू भी फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। ग्रिड का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर जो है ग्रिड लाइंस आ जाती हैं, जिससे कि ये जो आप देख सकते हो आप जो है स्ट्रेट फ़ोटोज़ ले पाओगे। सेटिंग्स में दोबारा चलते हैं, ग्रिड को आप बंद कर देते हैं। पोर्ट्रेट डिस्टॉर्शन का भी ऑप्शन मिलता है, आप चाहे तो पोर्ट्रेट मोड में जैसे कि आप नॉर्मल फ़ोटोज़ लेते हैं तो ये जो है पोर्ट्रेट को आप डिटेक्ट करके ये ऑटोमेटिक एआई के थ्रू आपको बताएगा आप फ़ोटो को कैसे स्टेबल रख सकते हैं। साथ ही साथ वाटरमार्क का ऑप्शन मिलता है, वाटरमार्क में आप चाहे तो यहाँ पे ऑथर का नेम भी डाल सकते हैं, अपना नाम डाल सकते हैं, जैसे कि मैं New View डाल देता हूँ, इसको ओके कर देते हैं। तो जब भी आप फ़ोटोज़ क्लिक करेंगे तो ऑथर का नाम आ जाएगा। डेट एंड टाइम भी आप यहाँ से रख सकते हैं। जैसे कि मैंने फ़ोटो क्लिक किया और जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो शॉर्ट बाय New View, तो ये चीज़ आप यहाँ से कर सकते हो। नेक्स्ट जो है आपको देखने को मिलता है, सेटिंग्स में जाते हैं, यहाँ पे वीडियो का ऑप्शन मिलता है, तो इससे नीचे और भी कोई ऑप्शंस नहीं है, वो हम वीडियो में देख लेंगे। फ्रंट कैमरा में हम एक बार चलते हैं सेटिंग्स में, तो सेटिंग्स में आपको वही सेम ऑप्शंस मिलते हैं जो कि रियर कैमरा में मिलते थे। तो आप यहाँ से जाके इसको भी ऑप्शन को अनेबल कर सकते हो, जैसे कि फ्लिप सेल्फी को, तो फ्लिप सेल्फी का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ से जाके इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो। यहाँ पे आपको सेम सारे ही ऑप्शंस मिलते हैं जो कि रियर कैमरा में मिलते थे। फेस ब्यूटी का भी ऑप्शन आपको रियर और फ्रंट दोनों में ही मिल जाता है। पोर्ट्रेट के अंदर भी आपको फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि फ़िल्टर का ऑप्शन मिल जाता है, आप चाहे तो फ़िल्टर के थ्रू फ़ोटोज़ ले सकते हैं। रियर कैमरा में भी आपको फ़िल्टर का ऑप्शन मिलता है। तो पोर्ट्रेट अनेबल है। पोर्ट्रेट के अंदर अगर हम सेटिंग्स में जाएंगे तो आप देख सकते हो सेम ही ऑप्शंस मिलते हैं जो कि आपको नॉर्मल फ़ोटो में मिलते थे। साथ ही साथ यहाँ पे टाइमर का भी ऑप्शन मिल जाता है पोर्ट्रेट में, फ्रंट में भी और रियर में भी। देख सकते हैं आप, रियर में भी है और फ्रंट में भी है। तो एक बार चलते हैं यहाँ पे सिक्सटी फोर एम पी में। सिक्सटी फोर एम पी में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक प्रो और एक ए आई। ए आई जो है ऑटोमेटिक डिटेक्ट करेगा सब कुछ, ऑटो फोकस, ई वी, सब कुछ जो है अपने आप सेट करके आपको एक इमेज क्वालिटी दे देगा अच्छी सी। साथ ही साथ अगर आप रखते हैं प्रो में तो आपको प्रो में ये ऑटोमेटिक सेट रखता है एक प्रीसेट, उसी के थ्रू आपको हमेशा इमेज मिलेगी। तो वो चीज़ आप ध्यान रखें जब आप इमेजेस लें सिक्सटी फोर एम पी में, तो आप यहाँ से अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ सिक्सटी फोर एम पी में भी आपको जो है ऑप्शन मिलता है फ्लैश का, यहाँ पे आपको ए आई का भी ऑप्शन मिल जाता है। एक बार हम सेटिंग्स में चले जाते हैं तो टाइमर का भी ऑप्शन मिलता है आपको। सेटिंग्स में जाते हैं तो आपको shutter sound, location, touch to take photo सब कुछ सेम मिलता है जैसा कि आपको नॉर्मल फ़ोटोज़ में क्लिक करते वक्त मिलता है। फ्रंट कैमरा में सिक्सटी फोर एम पी अनेबल नहीं होगा, वो हमें पता ही है क्योंकि sixty four M P sensor आपको रियर में ही देखने को मिलता है।
यहाँ पे मोर में चलते हैं तो मोर में आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि मूवी का। मूवी जो है, आप मूवी के थ्रू जैसे कि ट्वेंटी वन रेशो नाइन में फ़ोटोज़ वीडियोस ले सकते हैं। तो ये जो है वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल आती है और आप जो है अपने प्रो मोड मतलब कि अपने हिसाब से आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जो भी चीज़ें आपको कस्टमाइज़ करनी है वीडियो में, तो वो काफ़ी अच्छी बात है। आप वीडियोस यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर आप यूट्यूब चैनल चलाते हैं, कोई भी डांस चैनल चलाते हैं, तो आप इससे जो है काफ़ी अच्छी वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर पाएंगे, जो कि आप अपने हिसाब से मैनुअल मोड में कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि आपको इनबिल्ट ऐप में ही काफ़ी ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि अल्ट्रा वाइड का भी ऑप्शन मिलता है वीडियोस में, तो आप वो सब चीज़ें यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है बैक कर देते हैं हम, मोर में जाते हैं और ऑप्शन देखते हैं। गूगल लेंस का भी आपको इनबिल्ट ही मिलता है ऑप्शन, साथ ही साथ टाइम लैप्स का भी ऑप्शन मिल जाता है, आप टाइम लैप्स वीडियोस ले सकते हैं। टेक्स्ट स्कैनर भी आपको इनबिल्ट दे दिया गया है यहाँ पे। अल्ट्रा मैक्रो का भी ऑप्शन मिलता है, ये काफ़ी ज़्यादा मैक्रो से भी काफ़ी ज़्यादा अल्ट्रा मैक्रो है, तो मैक्रो से भी ये और ज़्यादा जूम कर लेता है। साथ ही साथ यहाँ पे फोर सेंटीमीटर की दूरी आपको बनाए रखनी पड़ेगी प्रोडक्ट जो भी ऑब्जेक्ट है उससे। मोर में आपको और ऑप्शन मिलता है, जैसे कि स्लो मोशन का मिल जाता है, यहाँ पे टू फोर्टी एफ पी एस पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। आ, साथ ही साथ आपको एक्सपर्ट मोड भी मिलता है, जो कि जिसमें आप मैनुअल मोड कह सकते हैं इसको, तो मैनुअल मोड आपको यहाँ पे मिल जाता है। मोर में जाते हैं, पैनोरामा आपको मिल जाता है यहाँ पे। तो ये कुछ फीचर्स हैं जो कि आपको फ़ोटोज़ के लिए मिलते हैं। तो काफ़ी फ़ोटोज़ के लिए यहाँ पे इमेजेस वगैरह क्लिक करने के लिए आपको काफ़ी ऑप्शंस मिल जाते हैं। वीडियो में चलते हैं, वीडियो में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है सबसे पहले फ्लैश का, साथ ही साथ यहाँ पे इमेज क्लिक करने का भी ऑप्शन मिलता है। आप चाहे तो अल्ट्रा स्टेडी मोड को ले सकते हैं। अल्ट्रा स्टेडी मोड में आप देख सकते हो काफ़ी स्टेबल वीडियो हो जाती है, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे एकदम वीडियो बिल्कुल भी शेकी नज़र नहीं आएगी आपको। तो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल वीडियोस यहाँ से रिकॉर्ड हो सकते हैं। और अगर आप जो है काफ़ी ज़्यादा जो है वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड करते हैं मूवीज़ टाइप के, तो आप इस फ़ोन से काफ़ी अच्छे वीडियोस ले सकते हो। तो कैमरा में भी आपको वीडियोस के अंदर आपको पोर्ट्रेट मोड मिल जाता है, जो कि आप यहाँ ते यहाँ से देख सकते हो। आप बोके को जो है सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। फ़िल्टर्स मिल जाते हैं आपको मल्टीपल, यहाँ पे आप मल्टीपल फ़िल्टर्स ऐड कर सकते हो, जो कि आपको सही लगे आप उस हिसाब से इसको फ़िल्टर लगा लीजिए, जिससे कि आपके इमेजेस काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे हाथ को इसने ब्लैक एंड वाइट कर दिया है और पीछे ब्लू कलर है तो ब्लू कलर आपको देखने को मिल रहा है। तो नेक्स्ट देखते हैं, हम फ़िल्टर को ऑफ कर देते हैं। अब बाय डिफ़ॉल्ट जो ये है इसके अंदर हम देखेंगे आपको क्या सेटिंग्स देखने को मिलती है। तो पोर्ट्रेट को भी बंद कर देते हैं। सेटिंग्स में चलते हैं, आपको वॉल्यूम का ऑप्शन मिलता है, शटर साउंड, यहाँ पे आपको नीचे आ जाएंगे तो वीडियो रेजोल्यूशन मिलता है four K sixty F P S, ten eighty P sixty F P S और seven twenty P sixty F P S. मेरे को काफ़ी अच्छा लगा कि इधर सेवन ट्वेंटी पी के साथ साथ टेन एटी पी के साथ साथ फोर के का भी ऑप्शन है आपको, जिसमें सिक्सटी एफ पी एस मिलता है। तो जी हाँ, यहाँ पे सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन है, लेकिन हाई पावर कंजप्शन है, यहाँ पे आपको जो है पावर कंजप्शन ज़्यादा देखने को मिलेगी। और अल्ट्रा वाइड अगर आपने कैमरा ऑन कर रखा है वीडियो के लिए तो उसमें सिक्सटी एफ पी एस काम नहीं करेगा। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, जब आप फोर के वीडियोस रिकॉर्ड कर रहे हैं सिक्सटी एफ पी एस पे तो आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा बंद कर देना है, जिससे कि आपके वीडियोज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल आएंगे और काफ़ी स्मूथ वीडियोज़ रिकॉर्ड होंगी फोर के में। साथ ही साथ यहाँ पे वीडियो एनकोडिंग का ऑप्शन देख लें तो एफिशिएंट और बेस्ट कंपैटिबिलिटी आता है। बेस्ट कंपैटिबिलिटी जो है बाय डिफ़ॉल्ट ही ये लोग दे के रखते हैं, तो उसी पे आप रख सकते हैं। वाटरमार्क भी मिल जाता है आपको वीडियो में, आपको फ़ोन मॉडल, आप ऑथर का नाम भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मैंने फ़ोटो में करके आपको दिखा दिया था। नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन मिलता है फ्रंट कैमरा का। फ्रंट कैमरा में देख लेते हैं आपको सेटिंग्स क्या क्या मिल जाती हैं। सेम आपको मिलता है यहाँ पे वीडियो रेजोल्यूशन ten eighty P thirty F P S पे ही मिलता है, सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन नहीं है। Seven twenty P thirty F P S का ऑप्शन मिलता है, सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन नहीं है। साथ ही साथ यहाँ पे वही वीडियो कॉन एनकोडिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। वीडियो वाटरमार्क का भी ऑप्शन आपको फ्रंट में भी मिल जाता है, तो वहाँ से आप ये सब चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने लिए। नेक्स्ट चीज़ मैं आपको दिखा दूँ तो फ्रंट कैमरा पे भी आपको यहाँ पे अल्ट्रा स्टडी का ऑप्शन मिलता है, तो आप देख सकते हो काफ़ी स्टेबल वीडियोस ये ले लेता है। जैसे कि मैं फ़ोन को इतना हिला रहा हूँ, आप देख सकते हो फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है। तो ये सब ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। नाइट मोड देख लेते हैं तो नाइट मोड में आप जो है काफ़ी ब्राइट इमेजेस क्लिक कर सकते हैं रियर कैमरा से, और काफ़ी जो है ब्राइटनेस वाली इमेज ये कर देता है। थोड़ा टाइम लेता है, आपको स्टेबल रखना पड़ता है फ़ोन को, जिससे कि ये लाइट को और ज़्यादा कैप्चर कर लेता है, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छी इमेजेस मिलती है। तो ये आप देख सकते हो, ये जो है नाइट मोड में मैंने क्लिक किया है। यहाँ पे सेटिंग्स में जाते हैं, सेटिंग्स में आपको फ्रेम और टाइमर का ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही साथ सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको नॉर्मल वही फीचर्स मिलते हैं जो कि आपको नॉर्मल फ़ोटो में देखने को मिलता है। नाइट मोड में आप जो है मैक्रो को भी यूज़ कर सकते हैं, आपको फाइव एक्स का ऑप्शन मिलता है, तो आप यहाँ से ये सब चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हो। प्रो में भी आपको ए आई का ऑप्शन मिल जाता है। अब जो है मैं आपको एक बार फ़ोटोज़ में आपको एडिटिंग का ऑप्शन दिखा देता हूँ। एडिटिंग के अंदर आपको ऑप्शन मिलता है ऑटो एनहांस का। ये जो है ऑटोमेटिक इमेज को थोड़ा एनहांस कर देता है, अगर उसको लाइटिंग कम लग रही है इमेजेस में तो वो ऑटोमेटिक इसको एनहांस कर देता है। साथ ही साथ आपको क्रॉप एंड रोटेट का ऑप्शन मिलता है, तो आपको थर्ड पार्टी कोई भी आपको एडिटर डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहीं से इसको एडिट कर सकते हो। ब्यूटीफाई का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ से इस, अगर आपका फेस है तो आप ब्यूटीफाई कर सकते हो फेस को। फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे कुछ फिल्टर्स दिए गए हैं जो कि आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। डूडल मिल जाता है, आप जो है यहाँ पे कुछ भी ऐड कर सकते हो अपने इमेज में। नेक्स्ट मिलता है यहाँ पे डूडल के बाद मोज़ाइक। मोज़ाइक में आप जाके इसको ब्लर वगैरह करना चाहते हो वो हो जाता है। और मोज़ाइक के बाद आपको टेक्स्ट मिलता है, आप टेक्स्ट ऐड कर सकते हो यहाँ से। एडजस्ट का ऑप्शन मिलता है, आप जो है तो शार्पनेस, सेचुरेशन या फिर जितने भी कंट्रास्ट वगैरह है वो इमेजेस के आप एडिट कर सकते हो। इरेजर का ऑप्शन मिलता है, स्टिकर्स का ऑप्शन मिलता है, ब्लर का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये नॉर्मल एक एडिटर है जो कि आपको इनबिल्ट मिलता है, आपको थर्ड पार्टी एडिटर की ज़रूरत नहीं है।
तो ये थे कुछ फीचर्स जो कि realme x7 Pro में आपको देखने को मिलता है इनबिल्ट एप्लीकेशन में, और काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं। आपको जो है थर्ड पार्टी कैमरा की ज़रूरत नहीं है मेरे ख्याल से तो, और काफ़ी बढ़िया लगा मेरे को इसका कैमरा जिसमें कि आपको काफ़ी अच्छे ऑप्शन मिलते हैं। तो अगर आपको realme x7 Pro का जी कैम वीडियो चाहिए आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।